पाठ एक, प्रण, स्वरूप तो रो क्यों रही है, मास्टर जी महरूप सार्या बच्चे आनाल मिलके मेरा मजाग उड़ा रही है, क्यों, ओह अजेह क्यों कर रहे हैं, क्योंकि मैं हमेशा पंजाबी विच ही गल कर दी हा न, इसलए, स्वरूप बेटा, पंजाबी विच गल करना ता बहुत वदिया है, प्यारी बच्चे ओ, सानू ज्यादा तो ज्यादा पाशामा सिखनिया चाहिदिया हान, पर सानू अपड़ी मा बोली पंजाबी दा हमेशा सतकार करना चाहिदा है, जी मास्टर जी, असी अग्गे तो इस गाल दा त्यान रखांगे, आओ, अज असी सारे मिलके प्राण करिये, कि मा बोली पंजाबी नाल प्यार करांगे, अते इस दा सतकार करांगे, प्राण अज मिलके कर दे हां, सची गालिक कैनों नहीं डर दे हां, पाशावां बढ़ियां ही सिखांगे, पड़ लिखके अग्गे वदांगे, पर मा बोली नू नही विशारांगे आपस विच पंजाबी ही उचारांगे प्रण अज मिलके कर दे हां सची गल कैनों नई डर दे हां सानूवी लालच नित मिल दे एह बोली अपना लो जाओ बोली पविख सुखाला हो जाणा विदेशाच जानी एही बोली पर रैण देओ कदरदानों अपनिया एना नेक सलाहानों मा ते मेरी मा बोली सावे में मा बोली नहीं जानी दिल दे जज़बात उगाडण लई मा बोली नूही तक्त बिठावांगे परण अज असी मिल के कर दे हां सची गल कहनों नई डर दे हां पंजाबी रहे जूज दे मुढ तो ही पर हार कदो इना मन्नी है जित दे सेरे बनने सिराते जान पावे सबना दी नन्नी है देस वसन पर देस वसन पंजाबी नू सिंज दे रहें देने मा बोली दी तरक्की दे लई कालना काल दे रहें देने बढांगे डाक्टर वकील पावे पंजाबी दी सेवा कर दे जावांगे पंजाबी दे गवाचे मान सनमाननू मुड एदी चोली पावांगे प्रण अज मिलके कर दे हां सची गल केणो नई डर दे हां सिख्या साननू पंजाबी दे गवाचे मान सनमानू वापस लेओन लेई यतनशील होना चाहिदा है